जैन्धर्म के चोबीस में वो अंतिमतीर्थकर महावीर के 2550 वे निर्वान दिवस कार्तिक कृष्ण अमवश्या यानि एक नवंबर को मनाई जाएगा इसी के साथ वीर निर्वान समवत 2559 का शुभारम होगा भगवान महावीर स्वामी ने कार्तिक अमवस्या के दिन अस्ट कर्मों का नाश करके निर्वान प्राप्त किया था जन्मानस को ग्यान के प्रकाश की ओर लिजाने वाली इस दिवी भूती ने आत्म कल्यान तथा समाज कल्यान में अपने जीवन को समर्पित कर मानवता पर परम उपकार किया भगवान महाफिर स्वामी के निर्वान दिवस के संदर में वैशाई नगर में चातुल मास कर रही परम पुझे गणधर तिर्थ प्रनेता चार एकसो आट शी सिधान्त जी महाराजी की शिश्या एकसो पांच आरी का सवभाग गिमती ने जानकारी दी और दिपावली पर्व की बधाईयां दी भगवान ने की परम पुझ गुर्देवाचे शिद्धान सगर्जी महराजी की आइन समय जयन धर में की आज हम इस वर्स भगवान महावीर स्वामी का पचीस सो पचासवा निर्वान महुस्व मनाने जा रहे हैं जो की हम यदि अपने घर में किसी की पचासवी सालगर्य होती है तो हम बड़े ठाट बाट से बड़े धूम धाम से मनाते हैं फिर तो हमारे सासन नाएक भगवान महावीर स्वामी है जिनके सासन में हम जी रहे हैं पल रहे हैं बढ़ रहे हैं ऐसे भगवान महावीर स्वामी का पचीस सो पचासवा निर्वान महोस्व मनाने के लिए जा रहे हैं तो मैं पूरे भारत के क्या पूरे विश्व के लोगों को यही सुव कामनाओं के साथ यह आपके लिए बोलना चाहूंगी कि आप सभी लोग इस बर्स भगवान महावीर सौमी का निर्वान महोस्व प्रतिवर्स मनाते हैं उसकी देश हमारे पूरे विश्व में फैल है ऐसी सुभ भावना के साथ सभी के लिए बहुत-बहुत आशिवाद और सुभ कामना है बहुत बढ़िया चुकि हम अंग्रे जी सासन में है नहीं लेकिन फिर भी आगे जी सासन में हम जी रहे हैं लेकिन बर्तमान में यदि देखा जाए तुम भगवान महावीर के सासन में जी रहे हैं और भगवान महावीर का जब सासन में जीते हैं तो उस दिन भगवान महावीर सौमी को निर्वान हुआ था उस दिन से हम नया वर्स मनाते हैं तो इसलिए दीपवली की तेवं नय वर्स की आप सबके लिए बहुत-बह गोला है। यह सोभग मियन के व्यसाली नंगर कि नुद भगवान मावीर सव्वमी है और हमारी दीच्छा भगवान मावीर कि टौक पर मावीर जैनती के दिन हुई ती, 25 वह चतुरमा समारा व्यसाली नंगरी भगवान महावीर कि चरण सानेत में हुआ है।